नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn sitar में। दोस्तों मेरा नाम है anurag bansal और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को। दोस्तों आप में से बहुत से लोगों ने बहुत बार इस टॉपिक को लेकर वीडियो बनाने को कहा था, तो दोस्तों आज हम लेके आए हैं इस टॉपिक पर वीडियो। दोस्तों आज का दोस्तों टॉपिक है कि pandit Ravishankar स्टाइल और ustad vilayat khan Style sitar में क्या अंतर होता है, क्या डिफरेंस होता है, तो वही आज हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो को अंत तक अगर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि Vilayat Khan Style sitar और Ravishankar Style sitar में क्या डिफरेंस है और आपको कौन सा sitar पिक करना चाहिए या आपके लिए कौन सा sitar अच्छा हो सकता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम ustad vilayat khan Style sitar से। दोस्तों ये जो sitar है आप देख सकते हैं, ये मेरे पास अभी है, ये है ustad vilayat khan Style sitar. दोस्तों आप सबसे पहले चीज़ इसमें नोटिस करेंगे कि ये डेकोरेशन ज़्यादा आप इसमें नहीं देखेंगे sitar में। आप देखेंगे बिल्कुल सिंपल sitar है ये, डेकोरेशन थोड़ा बहुत हल्का फुल्का डेकोरेशन आपको दिखेगा इसमें, पर अगर आप देखेंगे मुख्य रूप से इसको देखिए तो ये आपको ज़्यादा डेकोरेशन आपको इसमें नहीं मिलेगा, सिंपल इसका होता है। और आपको देखिए पीछे की साइड भी आपको इसमें डेकोरेशन देखने को नहीं मिलेगा, सिंपल डेकोरेशन रहता है दोस्तों। देखिए सिर्फ एक पट्टी है आपको देखेंगे पीछे इसमें और कुछ भी नहीं है। और आगे की तरफ देखिए आप, इसमें एक छोटा सा फूल बना हुआ है बस, यहाँ भी ज़्यादा कुछ डेकोरेशन नहीं है। तो दोस्तों एक मेजर डिफरेंस ये है कि इसमें डेकोरेशन कम होता है as compare to Pandit Ravishankar style. आप खूंटियाँ भी देखेंगे दोस्तों इसकी, तो देखिए खूंटियाँ भी बिल्कुल सिंपल रहती हैं, ज़्यादा डेकोरेशन खूंटियों पर भी नहीं होता। और यहाँ भी देखिए दोस्तों डेकोरेशन नहीं होता। ठीक है दोस्तों, तो एक मेजर डिफरेंस दोस्तों ये हो गया। दोस्तों एक और मेजर डिफरेंस ये होता है कि ये जो आप जवारी देख रहे हैं, ब्रिज बोलते हैं इसको हम, उस्ताद विलायत खान साहब बंद जवारी का प्रयोग करते थे, यानी कि जो जवारी बंद स्वर में बोले, जबकि pandit Ravishankar जी खुली जवारी का यूज़ करते थे ज़्यादातर। बंद जवारी को एक्चुअली इंट्रोड्यूस ही उस्ताद विलायत खान साहब ने किया। तो ये जो जवारी आप देख रहे हैं ये बंद जवारी है, जबकि जो pandit Ravishankar स्टाइल जवारी जो हम देखने वाले हैं थोड़ी देर में, वो खुली जवारी होती है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों खूंटियाँ वाका जो होता है वो सेम ही होता है, खूंटियाँ जो होती हैं। पर दोस्तों एक मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा कि pandit Ravishankar स्टाइल में 7 तारे होती हैं sitar में, जबकि इसमें 6 तारे होती हैं। तो देखिए कौन कौन सी तारे हैं दोस्तों।
1 2 3 4, देखिए एक बार, 1 2 3 4 5 6। तो दोस्तों इसमें आप देखेंगे जोड़ी का जो तार है दोस्तों, देखिए दोस्तों जोड़ी का तार दोस्तों इसमें एक ही है। अब जो हम देखेंगे अभी pandit Ravishankar जी का स्टाइल, उसमें दो है और इसमें जोड़ी की जगह इसमें गांधार दे दिया गया है, फिर पंचम, फिर चिकारी। तो इस तरीके से दोस्तों इसमें आपको 6 तार देखने को मिलेंगे, जबकि अभी हम जो देखने वाले हैं Ravishankar sitar उसमें हमको 7 तार देखने को मिलेंगे। ये भी एक डिफरेंस है, जबकि इसमें भी 7 खूंटियाँ हैं, 1 2 3 4 5 6 7। पर जो ये वाली खूंटी है दोस्तों, ये वाली खूंटी जो है इसमें हम तार का यूज़ नहीं करते हैं इसमें, तो 6 स्ट्रिंग्स का हम यूज़ करते हैं। यानी कि इसकी ट्यूनिंग जो है दोस्तों वो भी अलग है, क्योंकि इसमें 6 तार होते हैं। तो इसको हम गांधार पंचम में ट्यून करते हैं, जबकि pandit Ravishankar स्टाइल को हम खरज पंचम में ट्यून करते हैं, क्योंकि उसमें खरज वाला वायर होता है जो हम देखने वाले हैं अभी आगे। तो ये एक डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा sitar में एक डिफरेंस और देखने को मिलेगा, as compare to Pandit Ravishankar style थोड़ा सा छोटा होता है ustad vilayat khan style sitar. ज़्यादा अंतर नहीं होता पर थोड़ा सा अंतर होता है, हल्का सा छोटा होता है। और इसमें पीछे के तुम्बा जो होता है वो नहीं होता है, पर ज़्यादातर जो pandit Ravishankar स्टाइल sitar में तुम्बा भी होता है सपोर्ट के लिए, ज़रूरी नहीं है हो पर होता है अक्सर। तो एक डिफरेंस आपको ये भी देखने को मिलेगा कि थोड़ा सा स्लाइडली छोटा होता है ये sitar as compare to Pandit Ravishankar style sitar. बाकी अगर टेक्निक की बात करो दोस्तों आप, तो टेक्निक में काफ़ी अंतर होता है दोनों, उसको लेकर हम एक अलग वीडियो बनाएंगे कि pandit Ravishankar और ustad vilayat khan की टेक्निक में क्या अंतर है, उसको लेकर हम एक नया वीडियो बनाएंगे, अलग वीडियो बनाएंगे। फिलहाल दोस्तों ये वीडियो जो है सिर्फ sitar को लेकर ही है। अब बात करते हैं दोस्तों pandit Ravishankar स्टाइल sitar.
तो हम बात करने वाले हैं pandit Ravishankar स्टाइल sitar के बारे में। आप देख सकते हैं ये है pandit Ravishankar स्टाइल sitar, और आप देखेंगे इसमें ये आगे की तरफ और ये पीछे की तरफ डेकोरेशन आपको काफ़ी मिलेगा। इसमें पूरा सजा धजा sitar आपको देखिए मिलेगा देखने को इस तरीके से। पहला डिफरेंस तो ये होगा कि काफ़ी सजा धजा sitar होता है ये as compare to Ustad Vilayat Khan style sitar. दूसरा आप महसूस करेंगे इसमें कि इसमें तुम्बा होता है पीछे की तरफ, जो इसमें नहीं है हालांकि, पर इसमें पीछे की तरफ एक तुम्बा होता है ज़्यादातर। बाकी तो आप देखिए तारों का डिफरेंस आप देखिए इसमें, तो आप देखेंगे तो दोस्तों इसमें देखिए ये सा यानी कि दो जोड़ी हो गई इसमें, जबकि ustad vilayat khan में हमने देखा था कि एक ही तार था उसमें। और ये है पंचम का खरज वाला स्ट्रिंग जो कि उसमें नहीं होता है, उसमें इसकी का गांधार होता है। बाकी तीन स्ट्रिंग सेम होती हैं। तो ये स्ट्रिंग्स का भी डिफरेंस आप देख सकते हैं इसमें है।
तो ये मेन आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों स्टाइल्स में। और देखिए इसकी आप ये देख सकते हैं खूंटियाँ, ये भी आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि थोड़ी डेकोरेटेड है, लोटस पैटर्न बना हुआ है इसमें। और हालांकि ये सेमी डेकोरेटेड sitar है, फुल डेकोरेटेड नहीं है। आपको मैंने सिर्फ सैंपल के लिए दिखाया, पर इसमें फुल डेकोरेटेड sitar भी आता है जो फुल डेकोरेटेड होता है और उसमें पीछे की तरफ तुम्बा भी होता है। और ये मेन डिफरेंस था। आप देखेंगे इसमें 7 तार हैं पूरे, 1 2 3 4 5 6 7। जबकि हमने देखा था अभी कि जो ustad vilayat khan Style sitar है उसमें सिर्फ 6 तार होते हैं। तो ये आपको मेन डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों स्टाइल्स में। ये है pandit Ravishankar स्टाइल और अभी हमने जो देखा था वो था ustad vilayat khan स्टाइल। तो ये है pandit Ravishankar स्टाइल। इसकी आपको साउंड सुनाता हूँ मैं अब।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आज की वीडियो में हमने देखा pandit Ravishankar और ustad vilayat khan sitar के बीच में डिफरेंस, और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपकी फिर भी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, आपको भी आईडी दिख रही है मेरी। इसके अलावा दोस्तों आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, और इन सब की जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। अगर आप sitar खरीदना चाहते हैं pandit Ravishankar या ustad vilayat khan स्टाइल, तो मैंने इसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहाँ जाके देख सकते हैं। और अगर दोस्तों आप sitar सीखने के इच्छुक हैं ऑनलाइन मुझसे, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं Instagram पे या फेसबुक पर, तो मैं आपको वहाँ रिप्लाई करता हूँ। दोस्तों आज की वीडियो पर इतना ही। चैनल को Subscribe करना ना भूलें, और हाँ दोस्तों हमारा एक Travel Channel भी है ट्रैवलर इंजीनियर, उसको भी Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद।